जय श्री राम, मैं देवानंद गुरु जी चित्रकूट अथर्ववेदाचार्य। आज आपको मैं बताऊंगा कि Diwali और Dhanteras के दौरान अपने घर में तेरह दिए जलाना चाहिए। अच्छे स्वास्थ्य और समृद्धि के लिए प्रार्थना करनी चाहिए। यह तेरह दिए नकारात्मक ऊर्जा और बुरी शक्तियों से आपकी रक्षा करते हैं। वे दयालुता और पवित्रता का भी प्रतीक हैं। तो आइए जानते हैं कौन सा दीपक कब और कैसे जलाना चाहिए, क्या लाभ प्राप्त होते हैं। पहले दिया से परिवार की अकाल मृत्यु से रक्षा होती है। सौभाग्य लाने के लिए दी, Diwali की रात को दूसरा दिया घी से जलाकर अपने घर में घर के पूजा मंदिर या किसी अन्य उपयुक्त स्थान के सामने रखना चाहिए। धन समृद्धि सफलता का आशीर्वाद पाने के लिए लक्ष्मी के सामने तीसरा दिया जलाना जाए जलाया जाए तो अत्यंत शुभ होता है। पवित्र तुलसी के पौधे के सामने चौथा मिट्टी का दीपक स्थापित करना चाहिए। ऐसा करने से घर में रहने वाला परिवार सुख शांति से खुशहाल रहता है। पांचवा दिया आपको आपके घर के सामने वाले दरवाजे के पास रखना चाहिए। यह आपके घर से बुरी आत्माओं को दूर करने में दूर रखने में मदद करता है, व्यवहार में अच्छा बदलाव करता है। छठा दिया है पारंपरिक रूप से पीपल के पेड़ के नीचे रखा जाता है क्योंकि इसे भाग्य भाग्यशाली माना जाता है और इसे सरसों के तेल से जलाया जाना चाहिए। यह वित्तीय स्वास्थ्य समस्याओं से उबरने का संकेत देता है। सातवां दिया आपके घर के नज़दीक किसी मंदिर या आपकी पसंद के किसी भी मंदिर में जरूर जलाएं। नकारात्मक ऊर्जा और बुरी आत्माओं से बचने के लिए आठवां दिया कूड़ेदान के पास जलाना चाहिए। अपने जीवन में सकारात्मक ऊर्जा और समृद्धि लाने के लिए नौवें दिए को घर के शौचालय के बाहर रखें। दसवां दिया जो किसी भी प्रकार नकारात्मक ऊर्जा सुरक्षा का प्रतीक है, उसे अपने घर की छत पर जल रखना चाहिए। आपके घर की किसी भी खिड़की पर एक ग्यारहवां दिया दीपक आप दिया जलाकर रख सकते हैं, जो बुरी ऊर्जाओं से लड़ने का काम करता है। बारहवां दिया आपके घर की सबसे ऊपरी मंजिल पर रखा जाता है, जो आपके स्वास्थ्य के लिए फायदेमंद होगा। अंत में तेरहवां दिया आपके घर के चौराहे को सजाने के लिए है, जो आपके जीवन में अच्छी ऊर्जा लाने में मदद करता है। धन्यवाद। जय श्री राम।